जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Axis Bank की लेटेस्ट भर्ती 2022 के बारे में, जिसमें कि 10वीं 12वीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और ये आपकी एक डायरेक्ट भर्ती है, यानी कि इसमें आपको कोई एग्जाम देने की आवश्यकता नहीं है और ना ही इसमें कोई एप्लीकेशन फ़ीस आपसे ली जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह कि ये भर्ती फ्रेशर के लिए निकाली है, जिसमें कि फ्रेशर आराम से अप्लाई कर पाएंगे। तो आप वीडियो को देखते रहिए, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि कौन कौन सी पोस्ट पर यह भर्ती है, कहां से आपको इसमें अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर अभी जो वीडियो में देख पा रहे हो हमारी ऑफिशियल साइट jobsgyan.in है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें यहाँ पर जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आएगी। बट यहाँ पर अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नीचे आना है और आप यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ये जो वेबसाइट है ये है आपकी नेशनल करियर सर्विस, जो कि ministry of labour and employment यानी कि श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत काम करती है। तो जिसको भी इस वेबसाइट के ऊपर सके उनको मैं बता दूं कि इस इस वेबसाइट के ऊपर जो भी जॉब पोस्ट की जाती है वो पूरी तरीके से ऑफिशियल होती है, कोई यहाँ पर फेक जॉब नहीं दी जाती है, क्योंकि ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है और गवर्नमेंट कोई ऐसी वेबसाइट नहीं रन करेगा जिस पर कि कोई फेक जॉब अपडेट करता हो। इसलिए अपने मन से ये डाउट निकाल दीजिएगा। अभी यहाँ पर मैं आपको पोस्ट की जानकारी देने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार फटाफट से लाइक करें, क्योंकि आपके एक, एक लाइक करने से मुझे काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आपके लिए आगे भी इस प्रकार से अच्छे से अच्छे जॉब अपडेट लेकर के आता रहूं। अब चलिए पॉइंट पर आते हैं, यानी कि टॉपिक पर आते हैं और इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो जैसे ही आप इस हमारी वेबसाइट से ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे, आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी जॉब आ जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं customer service executive Axis Bank 2022, ये जो जॉब पोस्ट की गई है इस वेबसाइट के ऊपर वो 27 जून 2022 के अंदर की गई है। अभी यहाँ पर कुछ कैंडिडेट का सवाल ये होगा कि सर इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि इस वेबसाइट पर जब जॉब पोस्ट होती है तो यहाँ पर जॉब पोस्ट की डेट दी जाती है और जब वो वैकेंसी भर जाती है तो वो जॉब यहाँ से हटा ली जाती है। तो इसमें कोई लास्ट डेट नहीं रहती। जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपका इंटरेस्ट है तो आप तभी अप्लाई कर लीजिएगा, लास्ट डेट का कोई इसमें चक्कर नहीं रहता। बस जो पोस्ट होती है जैसे ही भरती है यानी कि वैकेंसी फुल हो जाती है तो वो जॉब यहाँ से हटा ली जाती है। अब जैसे कि ये पोस्ट है, मैं यहाँ पर इसमें customer executive customer service executive इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसकी डिटेल में जानकारी आ जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे कि जो ये जो भर्ती है ये इस कंपनी के द्वारा कराई जा रही है, जो कि है उन्नति उन्नयन निधि लिमिटेड, और इसकी कंपनी के माध्यम से आपकी पोस्टिंग होगी Axis Bank के अंदर। इसमें जो आपका सेक्टर रहेगा वह है फाइनेंस एंड इंश्योरेंस। इसमें आप देख सकते हैं फंक्शनल रोल है आपका फ्रेशर, यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात आती है आपकी सैलरी की, तो सैलरी यहाँ पर जो आपको इस पोस्ट पर मिलेगी वो तेरह हज़ार सात सौ रुपये से लेकर के अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, साथ ही P F, E S I plus medical, ये सभी चीज़ें भी आपको मिलने वाली है। फिर यहाँ पर नीचे आते हैं, नीचे आप देखेंगे minimum minimum qualification required twelfth pass, यानी कि बारहवीं पास कैंडिडेट इसमें आराम से अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पर जो इसकी जॉब लोकेशन है वो वेस्ट बंगाल ब्रिंगम ब्रिंगम यहाँ पर रहने वाली है। इसमें ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। की स्किल में यहाँ पर गुड कम्युनिकेशन स्किल यानी कि आपको अच्छे से बातचीत आना चाहिए। जॉब का नेचर फुल टाइम है और इसमें मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ ओपनिंग इस पोस्ट के लिए 19 निकाली गई है। ये आपकी ईमेल है और यहाँ पर पर्सन नेम जिन्होंने जो एचआर प्रशांत है और इनका मोबाइल नंबर भी यहाँ पर दिया है जो कि फुल्ली वर्किंग है। ये तो हुई इस जॉब की बात। अगर आप यहाँ पर दूसरी पोस्ट जो हमने नोटिफिकेशन का लिंक दिया इसके ऊपर ओपन करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर branch relationship executive Axis Bank direct hiring bank office segment. अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर जो नई पोस्ट है वो आएगी। इसके लिए तेईस वैकेंसी है। ये जॉब भी आपके सत्ताईस जून 2022 को पोस्ट की गई है और आप इसमें 25 सितंबर 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेट भी देखने को मिल पा रही है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फंक्शनल रोल इसका भी फ्रेशर है, इसमें भी आपको सेम सैलरी दी जाएगी। अप्लाई करने के लिए बारहवीं पास की योग्यता मांगी है। देन यहाँ पर मैं फिर से आता हूँ और जो आपकी अन्य पोस्ट है उसको ओपन करता हूँ। यहाँ पर आपकी काफ़ी सारी पोस्ट दी गई है, जैसे कि यहाँ पर है ब्रांच ऑफिस कोऑर्डिनेटर, मैं इसको ओपन करता हूँ। इसके बाद डॉक्यूमेंट कलेक्शन एग्जीक्यूटिव, इसके हम ये ओपन कर लेते हैं। KYC verification department, KYC verification officer, तो ये सभी मैंने पोस्ट ओपन कर लिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किसके लिए कितने पद है। इसमें भी यहाँ पर 23 वैकेंसी है। यहाँ पर भी आपकी जो फंक्शनल रोल है वो आपका कॉर्पोरेट बैंकिंग एग्जीक्यूटिव मैनेजर का है। एंड इसमें यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपसे बारहवीं पास की ही योग्यता मांगी है। टोटल आपकी तेईस वैकेंसी है। फिर यहाँ पर जो हमने इसको ओपन किया है इसकी वैकेंसी आपकी 21 है। फंक्शनल रोल आपका फ्रेशर यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए बारहवीं पास की योग्यता एंड यहाँ पर आपको ये सभी जानकारी दी गई है। अब ये तो आपने जाना इन पोस्ट के बारे में। आप यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक है इसको ओपन करके सभी वैकेंसी के बारे में देख सकते हैं और जान सकते हैं कि वो जॉब किस डेट में पोस्ट की गई है। अब आपको इसमें अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है वो आप यहाँ से समझ लीजिए। तो मैं आपको बता दूं कि एनसीएस की वेबसाइट यानी कि नेशनल करियर सर्विस की वेबसाइट के ऊपर कैसे रजिस्ट्रेशन होता है इस संबंध में मैंने वीडियो बना रखी है। अभी आप जो यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप यूट्यूब के अंदर सर्च करते हो एनसीएस रजिस्ट्रेशन कैसे करें 2022 तो आपके सामने हमारी वीडियो आ जाएगी। इस वीडियो का डायरेक्ट लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देने वाला हूं जो कि आप वॉच कर रहे हैं। तो जैसे ही आप इस वीडियो को ओपन करेंगे, इस वीडियो में मैंने पूरा प्रोसेस बताया कि कैसे आपको इस वेबसाइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन करना है। आपको एक बार इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन करके रख लेना है, फिर जो भी वैकेंसी निकले तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो जो यहाँ पर आपको अप्लाई का लिंक देखने को मिल पा रहा है, आप पहले इस वेबसाइट के ऊपर लॉगिन कर लेंगे अपनी लॉगिन डिटेल से रजिस्ट्रेशन करने के बाद में, देन आप यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे। तो अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद दो तीन स्टेप के अंदर आप अप्लाई कर लेंगे, क्योंकि जो आपकी क्वालिफिकेशन की, आपकी प्रोफाइल की, आपके एक्सपीरियंस की अगर आपके पास कोई है वो जानकारी आप ऑलरेडी पहले से इस वेबसाइट के अंदर रजिस्ट्रेशन करते समय भर देंगे। फिर बस आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक करके अप्लाई करना है। अगर आप चाहते कि इस वेबसाइट इस फॉर्म को कैसे भरना है इसके बारे में मैं आपके लिए एक अलग से स्पेसिफिकली वीडियो बनाऊं तो आप वो भी कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगर आपका इंटरेस्ट है इस भर्ती के अंदर और आप चाहते हैं कि मैं अलग से इसका प्रोसेस बताऊं तो वो भी मैं आपके लिए बना दूंगा। बट मैं आपको बता चुका हूं कि अगर आप इस वीडियो को देख करके रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में इस वेबसाइट को हमारी वाली ओपन करेंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन करेंगे, फिर जो भी पोस्ट पर आपको अप्लाई करना है उसी को आप ओपन करेंगे, देन आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप इस पर आराम से अप्लाई कर लेंगे। अब जैसे थोड़ा शॉर्ट में आपको मैं यहीं पर बताता हूं कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो मैंने यहाँ पर इस वेबसाइट के ऊपर लॉगिन कर लिया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा नाम लिखा आया है। आप जैसे लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर जो आपकी यूजर नेम एंड पासवर्ड की जानकारी है वो भर करके साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे। साइन इन के बाद में आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर ये सभी पोस्ट आ जाएगी। अब जैसे कि मैं यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ, इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने इसकी एलिजिबिलिटी आएगी। अब मैं यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक करता हूँ। अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो आपके सामने। अब आप यहाँ पर अगर आप अपनी प्रोफाइल अपडेट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग जो यहाँ पर स्किल आपसे मांगी गई है, देन आप यहाँ पर कंटिन्यू एंड अप्लाई के ऊपर क्लिक करें तो आपका इस पोस्ट के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाइड यानी कि अप्लाई हो चुका है। तो सिंपल स्टेप से आप अप्लाई कर पाएंगे। तो जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर और मुझे बता देना है कि आपको अलग से इसके बारे में वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।